हेलो और वेलकम तो मैं चैनल अपना इंशुरेंस वाला तो आईए सीधा वीडियो पर चलते हैं यहां मैंने LIC के प्लाइन जीवन लाब टेबल नंबर 936 में दो आप्शन लिये हैं पहले आप्शन में 16-25 वाला आप्शन लिया है जिसमें 16 साल आपको किष्ट जमा करनी है और 25 साल बात पैसा मिलेगा दूसरा आप्शन में 15-21 वाला लिया है जिसमें 15 साल किष्ट बनी है और 21 साल में आपको पैसा मिलेगा यहाँ पे सैंपल एज में 30 साल लिया है और मन्थली किष्ट 5,000 रुपे लिया है इस तर रिक्य से अगर आप 16-25 वाला आप्शन में लेते हैं तो सम इश्यॉरड यहाँ पे 12,50,000 रुपीइश लिया है और महीने की किष्ट 5,000 रुपे रहे इसलिए 15,21 वाले option में जो समश्योड है वो है 10,70,000 रुपीज तो अगर आप 5,000 रुपे महीने की किष्ट 15 साल तक भरते हैं तो आपको maturity मिलती है 21,65,680 रुपीज उसी जगर अगर आप 16,25 वाला option लेते हैं तो आपको सिर्फ एक साल एक्स्ट्र यानि 5,000 रुपीज एक्स्ट्र देकर आपको maturity मिलती है 32,81,000 यानि आपको सिर्फ 60,000 रुपीज एक्स्ट्र देने पर या कहें की वही 5,000 रुपीज हर महीने एक साल पर देने पर 11,11,000 रुपीज एक्स्ट्र मिलते हैं एक पॉइंट और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि maturity में 4 साल का अंतर है पर 4 साल के weight से इतना बड़ा लाब मिले तो अच्छा ही होता है और कहा भी गया है कि सबर का फल मीठा होता है